Hello friends, welcome to my channel Vinay Equity. आज सेकेंड अप्रैल है, यानी कि दो तारीख है आज, और ये Adani wilmar का शेयर आप काफ़ी लाइमलाइट में है। ये देखते आप देख सकते हैं पाँच सौ बयालीस के ऊपर क्लोजिंग हुई है। ये कितना ऊपर और जा सकता है, कहाँ पर रेजिस्टेंस फेस कर सकता है और का क्या सपोर्ट हो सकता है, क्या स्टॉप लॉस हो सकता है। जो लोग इसके अंदर नया बाई करना चाहते हैं, अग्रेसिव ट्रेडर है या फिर जो इसके अंदर होल्ड करते हैं इस शेयर को, वो ये वीडियो ज़रूर देखें, क्योंकि इसके अंदर कुछ ऐसा अगर आपको यूज़फुल देखने को मिले, जो मैं लेवल्स बताऊंगा, जो टेक्निकल लेवल्स के ऊपर मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ, टेक्निकल लेवल्स के ऊपर जो लेवल्स निकल के कुछ आ रहे हैं, सपोर्ट और रेजिस्टेंस, वही हम जानने की कोशिश करेंगे। और एक और शेयर है, इसके बारे में भी हम बात करेंगे, जो कि बहुत ही बढ़िया शेयर है। तो बिल्कुल बने रहिए इस वीडियो के साथ, और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो फ्रेंड्स लाइक और शेयर ज़रूर करें, शेयर करें ताकि औरों को भी पता चले, अच्छी इन्फॉर्मेशन जानने को मिले। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ले ताकि आने वाले दिनों में भी आपको ऐसी यूज़फुल इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। तो ये पाँच सौ बयालीस के ऊपर बंद हुआ है Adani wilmar का शेयर, और ये इसका जो डेटा है वो बहुत ज़्यादा है नहीं, बहुत शॉर्ट टर्म में ये शेयर अभी अभी इसकी लिस्टिंग हुई है, काफ़ी अच्छा बढ़िया रनअप दिया है। तो इसके अंदर सबसे पहले अगर इसका आर एस I देखें तो आर एस I जो है वो 84 के आसपास है, तो ये ओवरबॉट सिचुएशन में तो है, लेकिन ये अगर आप देखें तो पिछले काफ़ी समय में पिछले काफ़ी समय से ये ओवरबॉट सिचुएशन में है, तो इससे कुछ पता वैसे तो नहीं चलता, लेकिन ये ओवरबॉट सिचुएशन में ज़रूर है। अब और देखें तो इसके अंदर एक ट्रेंड लाइन बनती हुई दिख रही है, जैसे कि मैंने यहाँ पर बनाई है। इसके अंदर आप साफ साफ दिख रहे हैं, ये लोअर नीचे की बोर्ड जो ट्रेंड लाइन है, ये ऊपर की ट्रेंड लाइन है। यहाँ पर देखें तो ये हायर हाई बना रहा है, और यहाँ पर देखें तो ये लोअर लो बना रहा है। तो अगर इस ट्रेंड लाइन को सिर्फ टेक्निकल लेवल्स के बारे में इसको हम देखें तो इसका जो नेक्स्ट टारगेट या फिर एक रेजिस्टेंस देखें तो ये यहाँ पर हो सकता है, जहाँ पर मैंने ये एरो बनाया है। और इस लेवल को भी नोट कर लीजिए, फाइव एटी सेवन रुपीज़ से या हो सकता है छः सौ रुपये के बीच यहाँ पर एक इसको रेजिस्टेंस फेस करना पड़ सकता है ऑन the technical chart के हिसाब से। I am not said fundamental, क्योंकि फंडामेंटली तो ये बहुत ही महंगा है ही, लेकिन अदानी के जितने भी शेयर है वो फंडामेंटली महंगे ही ट्रेड कर रहे हैं अभी मार्केट के अंदर, आप सब जानते हैं। तो टेक्निकल अगर चार्ट पर देखें तो ये जो लेवल है यहाँ पर, यहाँ पर एक दो दिन में अगर ये जाए तो यहाँ पर थोड़ा सा या तो ये कंसोलिडेट करेगा या तो इसको यहाँ पर रेजिस्टेंस का सामना करना पड़ेगा। जैसे कि यहाँ पर अगर देखें तो यहाँ पर जैसे ही टकराया था, इसके अंदर एक करेक्शन हुआ था, और अब इस यहाँ अब की बार ये यहाँ पर जब ये टकराएगा तो इसके अंदर कंसोलिडेट होगा या फिर नीचे आएगा, ये कोई नहीं बता सकता। ऐसा नहीं है कि ये यहाँ पर अगर नीचे आया था तो यहाँ पर भी नीचे इतना सारा नीचे आए, लेकिन नहीं, I am not saying that. लेकिन यहाँ पर अगर देखें तो एक कंसोलिडेशन ज़रूर हो सकता है। तो जो भी लोग इसके अंदर होल्डिंग रखते हैं या फिर नया बाय करना चाहते हैं वो इस लेवल को ज़रूर कंसिडर करें। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि यहाँ पर आप बेच दो या खरीद लो या फिर कुछ भी करो, लेकिन आप इस लेवल को वॉच लिस्ट में ज़रूर रखिए ताकि आपको एक आइडिया रहे कि ये इसका जो है एक टेक्निकल लेवल के ऊपर यहाँ पर इस बाय इस जोन के अंदर यानी कि फाइव एटी सेवन से छः सौ रुपये के बीच एक कंसोलिडेशन यहाँ पर हो सकता है। तो इस लेवल को ज़रूर वॉच लिस्ट में रखें। अगला शेयर है Tnpetro यानी कि तमिलनाडु पेट्रो। तो ये इसके एक सौ अठारह एक सौ अठारह के ऊपर इसकी क्लोजिंग हुई है। इसके अंदर देखें तो एक बड़ा ब्रेकआउट आता हुआ दिख रहा है, वॉल्यूम भी काफ़ी अच्छा है, ये काफ़ी बढ़िया ब्रेकआउट है। ऐसा क्यों कह रहा हूँ मैं, इसको भी मैं आगे बताऊंगा। बिल्कुल बने रहिए इस वीडियो के साथ और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। मैं फिर से बोल रहा हूँ, सब्सक्राइब कर ले मेरे चैनल को, औरों को भी आप शेयर ज़रूर करें फ्रेंड्स, शेयर करें ताकि और लोग भी हमारे साथ जुड़ सकें।
और इसके अंदर देखें तो इसका जो फाइव डेज़ का ईएमए है वो एक सौ दस रुपये है, नाइन डेज़ का ईएमए एक सौ आठ रुपये और दो सौ दिनों का ईएमए एक सौ दो रुपये। तो अगर किसी को इसने अंदर बाइंग करनी है तो कर सकते हैं, या आप अगर चाहे तो दो से तीन टुकड़ों में बाइंग करें, मतलब कि यहाँ पर बाइंग करें और थोड़ा सा अगर नीचे मिले तो ये वहाँ पर भी बाइंग कर सकते हैं, मतलब कि एक सौ दस रुपये के आसपास या एक सौ दस या एक सौ बारह, जो भी आपको ठीक लगे। और नौ एक जो नौ दिनों का मूविंग एवरेज है एक सौ आठ रुपये, उससे थोड़ा सा इसी के आसपास या उससे थोड़ा सा एक दो रुपये नीचे आप स्टॉप लॉस लेकर भी चल सकते हैं। अगर आपको बाइंग करनी है तो कर सकते हैं, बाकी मेरी कोई रिकमेंडेशन नहीं है बाई या सेल की, लेकिन ये डेटा बहुत ही आपका काम आएगा, आगे मैं आपको ये भी बताऊँगा और अपनी रिसर्च जरूर करें। तो इसके अंदर देखें तो क्या हो रहा है, ये मैंने वीकली चार्ट लगाया है Tnpetro का, यानी कि तमिलनाडु पेट्रो। इसके अंदर बहुत बढ़िया चीज़ एक हुई है, यहाँ पर आप देख सकते हैं एमएसीडी का बुलिश क्रॉसओवर बनता हुआ दिख रहा है ऑन the weekly chart. एक और चीज़ है यहाँ पर कि ये जो इसके अंदर बहुत ही बढ़िया यहाँ पर एक डेढ़ सौ रुपये के आसपास का हाई बनाकर ये लगातार नीचे जा रहा था और यहाँ पर इसका अंदर एक ब्रेकआउट की सिचुएशन हुई है। तो ऐसा लग रहा है कि ये शेयर का भाव ऊपर जाने की कोशिश करेगा अगले आने वाले एक से दो वीक के अंदर। टाइम फ्रेम भी आप ज़रूर नोट कर लीजिए। और यहाँ पर देखें तो वॉल्यूम में भी अच्छी खासी बढ़ोतरी हुई है कंपेयर टू this volume. तो चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके अंदर जो है तो कुछ इसका फंडामेंटल है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। इसका जो पी रेशियो पाँच के आसपास है, इसका 52 वीक हाई लो आप देख सकते हैं पचास रुपये और डेढ़ सौ रुपये के आसपास। और इसका जो आर ओ सी और आर ओ ई है twenty eight and twenty percent के आसपास है। और इसकी book value seventy four rupees, debt to equity ratio zero point ten है। सेल्स ग्रोथ अच्छी है सिक्सटी थ्री परसेंट, प्रॉफिट ग्रोथ भी अच्छी है वन एटी थ्री परसेंट। ये जो है एक वेबसाइट के ऊपर से मैंने ये लिया हुआ है स्क्रीनर। आप अपने तरीके से ज़रूर रिसर्च करें इसके फंडामेंटल को। अगर आपको इसके अंदर बाइंग करनी है आप खुद भी इसके अंदर रिसर्च ज़रूर करें। हो सकता है कि ये डेटा थोड़ा सा चेंज हो, बाकी ये डेटा सही आ, मतलब कि है, लेकिन थोड़ा सा चेंज हो सकता है। इसका ये इसका पी रेशियो का जो है ईपीएस और पी रेशियो का कंपैरिजन यहाँ पर किया हुआ है। पिछले दिनों में टेन के आसपास इसका पी रेशियो था, अभी ये फाइव के आसपास है, तो बहुत ही चीप भाव पर अभी ये मिल रहा है, सस्ते भाव पर मिल रहा है। और ये जो है कुछ इसके साल दर साल इसका प्रॉफिट और सेल्स ग्रोथ है, सेल्स कितनी रही है ये इसके अंदर इन्फॉर्मेशन है। 2019 से 2021 और 2022 के आसपास अगर देखें तो सेल्स 1200 करोड़ से ग्यारह सौ करोड़ के आसपास रही। और इस साल इसके अंदर अच्छी खासी जो है ग्रोथ है सत्रह सौ करोड़ के आसपास है। इसका जो नेट प्रॉफिट है वो भी अच्छा खासा बड़ा है, ये भी आप देख सकते हैं। तो इसके अंदर ये डेली चार्ट है और ये क्लियरली एक विजिबल है, यहाँ पर देख सकते हैं। ये फिर से मैंने एक डेली चार्ट लगाया है। तो यहाँ पर जैसे कि ये मैंने कहा था डेढ़ सौ रुपये का हाई बनाकर इसके अंदर लगातार एक गिरावट रही, उसके बाद यहाँ पर क्लियर कट एक ब्रेकआउट है। तो इसके अंदर देखें तो जैसे कि मैंने कहा कि नाइन डेज़ का ईएमए के आसपास या इससे थोड़ा सा नीचे, मतलब कि एक सौ आठ रुपये के आसपास या इसके थोड़ा सा नीचे आप स्टॉप लॉस ज़रूर लेकर चल सकते हैं। और ऊपर मैं टारगेट की मैं बात करूँ, और आप चाहे तो मैंने जैसे कहा कि दो से तीन टुकड़ों में बाइंग करना चाहे तो कर सकते हैं। दस हज़ार का बाइंग करना है तो पाँच पाँच हज़ार करके बाइंग कर सकते हैं। इससे आपका जो प्राइस है वो एवरेज रहेगा। सबसे पहला इसका टारगेट ये रहने की संभावना है, लेकिन ये एक सौ अठारह रुपये है तो हो सकता है कि बीच बीच में यहाँ तक एक्चुअली इसका डेढ़ सौ रुपये तक का टारगेट हो सकता है आने वाले दिनों के अंदर, लेकिन बीच बीच में ये छोटे मोटे रेजिस्टेंट भी फेस करेगा। और सबसे पहला जो रेजिस्टेंट है वो एक सौ तीस रुपये के आसपास रहेगा, उसके बाद एक सौ चालीस रुपये के आसपास और फाइनली जो है एक सौ पचास रुपये। तो ये तीनों लेवल के ऊपर आप इसको कंसीडर कर सकते हैं। यहाँ पर ये जो हाई बनाया था ये तकरीबन एक सौ बयालीस रुपये के आसपास है और यहाँ पर जो हाई बनाया था वो एक सौ पचास रुपये के आसपास है।
तो सभी चीज़ें मैंने बताई, आप आई होप कि आप समझ पा रहे होंगे। और इसके ऊपर जो भी मैंने डेटा, ये दोनों ही शेयर के अंदर मैंने डेटा को जो शेयर किया उसके ऊपर सिर्फ वीडियो देखकर कोई भी बाइंग ना करे, आप अपनी रिसर्च जरूर करें जो भी डेटा मैंने शेयर किया। उसके बाद अगर आप चाहे तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई अकॉर्डिंगली डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी भी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले फ्रेंड्स। और आज के वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा तो फिर से मैं बोल रहा हूँ कि इसको लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you for watching this video.